घर पर ऐसे बना लो ये पाल्स बबासीर नासक आर्वेदिक चूरन जो कब्ज फिसर और बबासीर को जड़ से ठीक कर देता है जी हाँ दोस्तों अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा कॉंस्टिपेशन कब्ज से परेशार रहते हैं बबासीर से परेशार रहते हैं पाल्स से परेशार रहते हैं अगर आपके मस्वों में दर्ध होता है सूजन होती है मस्वों में जलन होती है या फिर फिसर जैसी समिस्य आपको हो गई है तो एक ऐसा आर्विदिक नुस्का बताऊंगा जिसका प्रियोक करके आप इन सभी समस्याओं को जड़ से ठीक कर देंगे तो नुस्का बनाने के लिए आपको लेना है दन तीस पत्ता सूखा बीस ग्राम आपको लेना है आउला सूखा पचास ग्राम आपको लेना है हरा चिरायता यहाँ पर दस ग्राम आपको लेना है इसब गोल की बोसी सो ग्राम आपको लेना है चित्रक जड़ दस ग्राम और आपको लेना है गिलोई गुरुची दस ग्राम साथी साथ अमरूत का सुका हुआ पत्ता लेजिए आप 20 ग्राम और बेल पत्त का गूदा आपको लेना है दस ग्राम ये कुछ जड़ी बूटियां जो कि आपको लेनी है तो जड़ी बूटियों को लेने से पहले आपको ये ध्यान रखना है कि सभी जड़ी बूटियां अच्छी हो एवन क्वाल्टी की हो साफ सुत्री हो जब सभी जड़ी बूटियों को आप इखटा कर लेंगे तो इन्हें खरन मूशल में डाल करके आच्छे से कूट पीस लेजिए और महीन से महीन चूरन बनाईए फिर इस चूरन को एक बरतन में कपड़ा लगा करके उसे अच्छे से कपड़चन कर लीजिगा और इसे एक डि स्थेज करना है आपको तली भुनी बादी वाली चीजallo नहीं सेवन करना है पालग है हरी पत्निया है या बहुत जिसमें ऑकी भर्पूर मातरा मात्रा होती है ऐसे आपको शिवन करना है साती साथ खाना खाने के आदे गंटे बाद गुनगुने जल के साथ सुबह और साम इस दिब्वे चूरन का प्रयोग करना है आदे से एक चम्मा सुबह लीजिए खाना खाने के बाद जल के साथ अगर आप ऐसा दिन में दो बार शिवन करते हैं तो कुछी दिनों में आपका फाइल्स, आपका फिसर और आपका कॉंश्टी पेसन बिल्कुल ठीक हो जाता है मस्य मुर्जा जाते हैं, मस्यों में कोई दर्द नहीं रहता, कोई जख्मी नहीं रहता, कोई खुजली और जलन भी नहीं होती तो घर पर इस तरीका से बनाईए और फायदा उठाईए और हाँ दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगे ना, तो वीडियो को लाइक कर जीजिएगा साथिसा चनल पनाई है तो चनल को सब्सकाइब कीजिएगा नमस्कार